Welcome to UKC institute. आज का हमारा विषय है व्हाट इज pronoun, सर्वनाम क्या है। The word use in place of noun are called pronoun. संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। काइंड ऑफ pronoun यानी कि सर्वनाम के प्रकार। Personal pronoun, interrogative pronoun, relative pronoun, demonstrative pronoun, distributed pronoun, infinitive pronoun, reflexive pronoun, reciprocal pronoun, emphatic pronoun. We start with personal pronoun. This pronoun from which a person or person, animal and object is perceived is and object is perceived is called personal pronoun. जिस सर्वनाम से किसी व्यक्ति या व्यक्ति, जानवर और वस्तु का बोध होता है और वस्तु का बोध होता है उसे व्यक्तिवाचक सर्वनाम कहते हैं। Example of personal pronoun, I will be leaving soon. यहाँ पे आई हमारा पर्सनल pronoun है। यू आर वेलकम, यू हमारा पर्सनल pronoun है। जो ब्लू ब्लू आपको दिख रहे हैं मार्क, कलरिंग वर्ड, वो सारे हमारे पर्सनल pronoun है, जैसे कि शी है, ही है, दे है। Then this is sentence for your practice. आपको इसमें ढूंढना है कि कौन सी पर्सनल pronoun है। अब हम बात करते हैं इंट्रोगेटिव pronoun की। The pronoun which ask to identity the question is called the interrogative pronoun. जिस सर्वनाम से प्रश्न की पहचान करने के लिए कहा जाता है उसे प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। Example of interrogative pronoun. What is that, which is your, who done it, whom shall we ask, those he, those is this, whatever did you say. So ये जो आपको नीले नीले वर्ड दिख रहे हैं यही हमारे इंट्रोगेटिव pronoun है। जब प्रश्न कोई पूछा जा रहा है तो उसका वो डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड जो है वो हमारा इंट्रोगेटिव pronoun बन जाती है। ये आपको ध्यान रखना है। ये सेंटेंस आपकी प्रैक्टिस के लिए। अब हम बात करते हैं रिलेटिव pronoun की। रिलेटिव pronoun में the pronoun join two sentence and relieved first noun which is called as a independent, it is the relative pronoun. जिस सर्वनाम से दो वाक्य जुड़ते हैं और पहले संज्ञा का बोध कराते हैं उसे स्वतंत्र कहते हैं। इसे सापेक्ष सर्वनाम भी कहते हैं हिंदी में। Example of relative pronoun, The man who left the hospital was journalist. अब आपको यहाँ पे जो नीले नीले वर्ड देख रहे हैं वो हमारे रिलेटिव pronoun है जो एक लाइन को दूसरी लाइन से जोड़ रहे हैं। जैसे कि अ मैन हु, यानी कि एक आदमी जो, यानी कि आपको ये देखना है कि जब एक लाइन दूसरी लाइन से जुड़ रही है तो वो जो कनेक्टर है वो हमारा रिलेटिव pronoun कहलाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। फिर ये आपके सेंटेंस हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए। फिर हम बात करते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun की। The pronoun is tell about any noun it is called demonstrative pronoun. जिस सर्वनाम से किसी संज्ञा के बारे में पता चलता है या बोध होता है, यानी कि उसका कोई संकेत मिलता है कि ये वाली, ये वाली नाउन है, तो उससे हम बोलते हैं संकेतवाचक pronoun, यानी कि सर्वनाम। Example of demonstrative pronoun, this is my mother's a sweet home. यानी कि यहाँ पे देखो इशारा दे रहा है, this is, that is, these, those, यहाँ पे इशारा दिया जा रहा है आपको, एक, एक संकेत दिया जा रहा है, तो आपको यही देख के पहचानना है कि ये हमारी डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun है। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए सेंटेंस है। फिर हम बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूटेड pronoun की। डिस्ट्रीब्यूटेड में the pronoun has informed about person and thing which is there in sentence, it's called distributed pronoun. सर्वनाम व्यक्ति और वस्तु के बारे में सूचित करता है जो वाक्य में है, इसे वर्णित या वितरण कहा जाता है। एग्जाम्पल ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड pronoun, ये देखिए आपके सामने दिख रहे हैं, each, either, neither, each, everyone, either, neither, each, either, any, none. तो ऐसे वर्ड हमारे डिस्ट्रीब्यूटेड pronoun कहलाते हैं, जैसे कि हर एक बच्चे में या सभी में, तो जहाँ पे सेंस आ रहा है हर एक का, सभी का, कोई भी का, तो वो हमारी डिस्ट्रीब्यूटेड pronoun में आ जाएगी। ये आपको ध्यान रखना है। ये आपकी प्रैक्टिस के लिए सेंटेंस है। अब हम बात करते हैं इनडिफाइंड की pronoun की। Which is pronoun do not tell about to any definitely thing और person, it is called indefined pronoun. जो सर्वनाम होता है वह किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति के बारे में नहीं बताता, उसे अनिश्चितवाचक सर्वनाम कहा जाता है। यानी कि वो किसी व्यक्ति के बारे में या वस्तु के बारे में नहीं बताता है, तो वो इनडिफाइंड pronoun होती है। एग्जाम्पल की इसकी बात करेंगे हम, नोबडी, एवरीबडी या एवरीवन, समथिंग, ईच, ये जो वर्ड है जैसे कि nobody likes pizza, everyone attends my party, तो जहाँ पे सभी का सेंस आ रहा है बट बता नहीं रहे हैं कि कौन आया है, किसी का नाम नहीं बताया जा रहा है, कोई वस्तु का नाम नहीं है, बस एक, एक इशारा दिया जा रहा है कि हाँ भाई इतने लोग आए हैं, ऐसे लोग आए हैं, या कोई नहीं आया है, या वो दो लोग आए हैं, तो आपको वहाँ पे समझ जाना है ये हमारी इनडिफाइंड pronoun है। ये आपके एग्जाम्पल्स हैं कुछ।
फिर हम बात करते हैं रिलैक्सिव pronoun की। The pronoun is effect of work reflect on subject not anything else, it is called reflexive pronoun. सर्वनाम काम का प्रभाव है, विषय पर प्रतिबिंब करता है और कुछ नहीं, इसे निजवाचक सर्वनाम कहा जाता है। जहां पे हमारे किसी भी काम से संबंधित सेंटेंस आएगा वह हमारा निजवाचक pronoun होगा। एग्जाम्पल के माध्यम से इसको समझते हैं। I don't need your help while I can't do it myself. अब देखो यहाँ पे कोई काम क्या सेंस आ रहा है और यहाँ पे खुद क्या सेंस आ रहा है, कि जहाँ पे myself, herself, yourself, ourself आएगा वो हमारा समझ, पर वहाँ पे काम का सेंस आना चाहिए कि कोई काम हो रहा है, तो वो हमारा हो जाएगा रिलेटिव pronoun. और ये आपके कुछ एग्जाम्पल। फिर हम बात करते हैं रिसिप्रोकल pronoun की। अभी हमने रिलैक्सिव pronoun की बात करी, अब हम रिसिप्रोकल pronoun की बात करते हैं। डेफिनेशन पढ़ते हैं। The pronoun make by two sentence and reflect relation on basis, it is called reciprocal pronoun. जो सर्वनाम दो शब्द वाक्यों से बनता है और मूल में संबंध को दर्शाता है उसे पारस्परिक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल माध्यम समझते हैं। Romeo and Juliet love each other. The student looked over each other's homework. The countries agreed to respect on others. यानी कि यहाँ पे दूसरे का सेंस आ रहा है, यानी कि एक लाइन के माध्यम से दोनों को जोड़ा जा रहा है, यानी कि उनको जोड़ा जा रहा है और उनको एक किया जा रहा है। तो जब दो चीज एक की जा रही है एक वर्ड से, तो वो हमारा रेसिप्रोकल pronoun कहलाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। ये एग्जाम्पल आपकी प्रैक्टिस के लिए। अब हम बात करते हैं एम्पैथिक pronoun की। The last pronoun which is used for give for force, that pronoun called emphatic pronoun. It is, uh, it is also joined as reflexive and personal pronoun with self and selves but use for different. जिस सर्वनाम को बल देने के लिए प्रयोग किया जाता है उस सर्वनाम को दृढ़वाचकता सर्वनाम कहा जाता है। यह स्वयं और स्वयं के साथ रिलैक्सिव या व्यक्तिगत सर्वनाम के रूप में भी जोड़ा जाता है, लेकिन उसका उपयोग अलग-अलग है। अब जैसे कि यहाँ पे I will build the house myself, तो यहाँ पे जो है जोड़ा जा रहा है किसको, पर्सनल pronoun को, रिलैक्सिव pronoun को। तो यहाँ पे हमें ध्यान रखना है कि जब इन दोनों को जोड़ा जाएगा तो वो एम्पैथिक pronoun कहलाएगा। यहाँ हमारी वीडियो खत्म होती है। Thank you for watching my video. हमारे चैनल पर ऐसे बने रहने के लिए सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो।